हेलो एवरिवन वेलकम तो मैगनेट ब्रेंस मैसल प्रतीकन स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल मैगनेट ब्रेंस पर जहां पर आपको मिलता है क्वालिडी कॉंटेंट, क्वालिडी एजुकेशन वह भी बिलकुल बकायदा फ्री आफ कॉस्ट केजी से ल अपलोड होता है हिंदी मीडियम के चैनल पे चाहे वह कोई रिकॉर्डिंग हो चाहे वह कोई लाइव क्लास हो तो उसकी जानकारियां उसकी नोडिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगे आप किसी भी कंडिशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे बस आप एक बात का खास क्यार रखे है हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से क्लास 12 तक का पूरा कॉन्टेंच अवेलेबल है कौन-कौन से इस स्टेट बोर्ड जन सर memb बिहार यूपी बोर्ड राज राजस्थान बोर्ड ये ओर डेली बोर्ड है और अगर आपको यगrr ऑ आपको system of particles and rotational motion अब इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं angular velocity और उसका relation with the linear velocity ठीक है अगर कोई particle अगर कोई body linear motion में है तो उसके पास कौन सी velocity होगी linear velocity होगी अब वहीं अगर कोई particle या कोई body अगर rotational motion में है तो उस particle की या फिर उस body के आप निकाल सकते हैं angular velocity तो बिना समय लगा है आपको ले करके चलते हैं इसके basic idea वाले slide के ओपर क्या लिखा हुआ है कि we know that in pure rotation of a rigid body about a fixed axis every particle of the body moves in a circle which lies in the plane perpendicular to its axis ठीक है आप जो इतनी इंगरेजी में यहाँ पे यह चीजें लिखी हुई है है तो बड़ी इंपोर्टेंट यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमने इस body को पकड़ा और इस body को ऐसे घुमा दिया इस body में कोई भी linear motion नहीं हो रहा है यह body आगे की तरफ नहीं जा रही है यह बश बड़ी जो है वो अपनी axis के about ऐसे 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 चक्कर काट रहे है यह जो body है यह अपनी axis के आसपास सिर्फ और सिर्फ ऐसे करके बस चक्कर काट रहे है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आपे ठीक है तो pure rotation में क्या होता है about a fixed axis जब हो रहा होता है rotation तो हर particle जो होता है ना body का वो एक circular part में move कर रहा होता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह अपने पास rigid body है अब यह बनी होगी n number of particles को मिला करके बोलो हा की ना क्या बोला है मैंने यह जो rigid body है यह बनी होगी n number of particles को मिला करके और यहाँ पर हर particle की जो दूरी है ना वो rotation axis से अलग-अलग हो सकती है अब ज़रा गौर करें क्या होगा जब यह rigid body पूरा rotation में आ जाएगी rotation हमें इस फिक्सड access के बाउट होता है तो अगर यह body पूरा full rotation में आ जाएगी तो basically क्या होगा कि यह जो point होगा यह जो point mass होगा यह भी circular path में move करने लगेगा यह जो point mass होगा move कर रहा है particle वो जो circle पे अगर आप focus करें ठीक है यह जो particle है यह circular path पे move कर रहा है बोलो हा की ना तो अगर आप इस circle पे focus करेंगे अगर आप इस circle पे focus करेंगे तो यह जो axis है ना यह circle के perpendicular निकल गई है यह जो axis है ना यह circle के perpendicular निकल गई है बोले हा की ना कि आपको ये वाली बात समझ में आ गई है ये सर सही बात है जो ये circle है इसके perpendicularly axis निकल गई है उसी चीज़ को यहाँ पे English में लिखा हुआता है कि every particle of the body moves in a circle हर particle जो है ना every particle of the body this basically moves in a circle और जो ये circle होता है जो ये circle जिस plane में लाई कर रहा है वो rotation axis के perpendicular है ये circle जो है ये circle ये circle जिस plane में लाई कर रहा है उस plane के perpendicular निकल गई है rotation axis ठीक है which lies in a plane which lies in a plane perpendicular to the rotation axis और एक मज़ेदार बात क्या है कि इस circle का जो center है वो स्वयम rotation axis पर ही आ रहा है कोई दिखका तो नहीं है सर पक्का पूरा क्लियर है and has its center on the axis only तो यह बात को आप लोग समझ चुके हैं अच्छे से अब जड़ा एक और खुबसूरत सी बात पर आपका मैं ध्यान ले करके जाना ले के चलना चाहूंगा ले के जाना चाहूंगा तो यहां पर क्या अपने पास एक रिचेट बॉड़ी अपने मान ली मान ले आलू है या अधरक मान ले ठीक है तो अब यह क्या है भाई सब ईहाएगा गाजाब एक तरफा निकल गई ऐसे कर गए ठीक है अब जड़ा ध्यान देना भाई सब यह अपने पास मैं क्या हो जाएगी sir rotation axis हो जाएगी अब यह जो body है ना यह rotate कर रही है about this axis like this यह body ऐसे कर रही है rotate यह body ऐसे axis के about जो हो एकड़म घुमी कर रही है अब क्या होता है कि यह जो body बनी होगी and number of particles को मिला करके यह body बनी होगी and number of particles को मिला करके तो माल लेते हैं अपन देख अब ना एक इंट्रेस्टिंग चीज तो को बता रहा हूँ मैं सुनना बस दो मिट तो यहां पर अपन एक सर्कुलर पाथ ऐसा ले लेते हैं अपने हिसाब से एक सर्कल थोड़ा सा बड़ा ले लेते हैं अपने हिसाब से एक सर्कल थोड़ा सा छ इस हसाब से मैं यह कट भी कर रहा हूं तो यह circle तुम्हें नजर आ रहा होगा मेरे ख्याल से, बोलो हाँ कि ना यह circle तुम्हें नजर और diagram तुम्हें पसंद आ रहे हैं कि नहीं देखो why diagram पसंद आने का मतलब यह होता है कि physics में फिजिक्स में बेसिकली क्या है कि आपको करवाना है विजुलाइस बहुत सा यह चीज ने ठीक है और चीजों को विजुलाइस करवाने के लिए डाइगराम जो है वो बनाने पड़ते हैं तो अब जैसे मानले अभी एक्सिस पास कर रही है इसके यहां से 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 सर्कल निकल रहा है तो यह चीज़ें इमाजन विजुलाइस करवाने के लिए डाइगराम अच्छे होने बहुत ज़रूरी होते है तो अपने कलाकारी के हिसाब से मैंने इसमें पूरा जान जोग दिया है तो अब क्या है कि एक पार्टिकल यहां पर लाई कर रहा है बेटा इसका मास किता होगा इसका मास अपन M1 मान लेते हैं ठीक है एक पार्टिकल भाई यहां पर लाई कर रहा है इसका मास किता होगा भाई M2 मान लेते हैं ऐसे अपने पास गिंचुन करके N number of particles हैं तो इसका म पॉजीशन वेक्टर अपन आरवन ले लेते हैं ठीक है सेंटर से अपनने इस वाले पॉइंट का पॉजीशन वेक्टर लिया तो इसका पॉजीशन वेक्टर अपन आरटू ले लेते हैं और सेंटर से अपनने फिर इस वाले पॉइंट का पॉजीशन वेक्टर अपन ले लेत तो यहां पर क्या होता है कि जब आप इसका center of mass निकालते हैं यहां पर position vector of center of mass को अपन ने vector r से represent कर दिया So this is the position of center of mass So this is the position vector of center of mass तो इसका जो position vector होता है vector r इसका formula क्या हो जाता है m1 r1 प्लस उसके बाद formula क्या हो जाता है m2 r2 अपन नीचे लपेटे में कौन आ जाएगा बेटा m1 प्लस m2 ठीक है तो यह अपने पास में आ जाता है position vector of center of mass का basic formula भाई मुझे confirmation दो कि तुम्हें यहां तक की बात जो है वो बहुत ही खुबसूरत तरह से समझ में आ गए अब यहीं पर मैं तुमको इक चीज़ा दिखाता हूँ अगर आप center of mass की निकालना चाहे है velocity तो इसका formula क्या हो जाता है भाई सब देखो m1 into जब यह particle ऐसे घूम रहा होगा तो circle पे हर point पे इसके पास जो velocity होगी उसे कहा जाएगा tangential velocity ठीक है तो भाई पहला वाला जो particle है mass जिसका mass m1 है उसकी velocity किती है v1 दूसरा वाला जिसका mass m2 है उसके velocity किती है v2 upon नीचे अपन क्या कर लेंगे sir नीचे अपन कर लेंगे m1 plus m2 तो this is the velocity of center of mass this is the velocity of center of mass मेरे ख्याल से दोनों चीज़ा आपके दिमाग में एकदम शांदार तरह से clear हो गई होगी तो जरा एक बड़ आप इसका screenshot लेंगे 3 2 1 ready go super done and super clear yes sir यह वाला funda पूरा clear हो चुका है और उसके बाद यहाँ पे जो भी चीज़े मैंने लिखके रखी है आपके लिए वो अपने basic idea की supporting theory है क्या है अपने basic idea की supporting theory है तो मैं चाहूँगा जल से जल आप इसका screenshot ले लें और इसको मैं तो बोलता हूँ copy में note करना और screenshot लेना दोनों में जमीन आसमान का इंतर है copy में note करने का मतलब क्या है कि अब तुम उसको कल नहीं तो परसो तो पढ़ी लोगे लेकिन आगा screenshot है ना तो दिमाग में आता है कि आरे screenshot तो रखा हुआ है आरे वहीं से पढ़ लेंगे तो last moment पे क्या होता है कि नोट बाने की जरूबती क्या है जब screenshot है तो वहीं से पढ़ तो बाई इनसान डिस्ट्रैक्ट तो हो गई इनसान है तो है ना तो इसलिए मैं तुमको बोल रहा हूँ कि copy में note कर लोगे यहां पर को distraction नहीं होता है तो अगर समय कम है तो screenshot लेकिन मेरा मानना है तो है कि copy में note करते हो चलो फिर आपन आपको कहानी में आगे लेके चलते है चलें फिर बहुत शानदार बहुत बढ़ी है यह वाला फंड़ा आपके दिमाग में पूरा supreme तरह से clear हो चुका था यह सर basic idea वाली slide थी तो basic idea तो अपने दिमाग में आचुका है तो अब ज़रा कहानी में आपको आगे लेका के चलते हैं topic याद रखना relation निकालना है between angular velocity and the linear velocity अब जैसे linear distance travel करने में time भी लएगा तो अगर मैं linear distance upon time कर दूँगा अगर मैं linear distance upon time कर दूँगा this will become eventually a linear velocity तो वैसा कि मैं तुमको अभी के भी बता दूँ कि what is angular velocity तो यह जो omega का symbol है न इस प्यार वरे symbol को आपन कहते हैं angular velocity इस प्यार वरे symbol को आपन क्या कहते हैं angular velocity और जैसे linear velocity होता है linear distance upon time उसी प्रकार angular velocity हो जाएगा angular distance upon time ठीक है या अगर बहुत ही प्यार आ जाए तो angular displacement कह देना इसमें कोई मसला नहीं है ठीक है तो यह जो basic idea य अब देखिया relation कैसे निकालना है वो तो तो मेरे ओपर छोड़ दे उसमें कोई इतना कोई tough चीज नहीं होने वाली है लेकिन जो basic basic terms होते है उनका हमें ग्यान तो होना चाहिए तो यह वाला fund आपको आता है अब ज़रा गौर करते हो चलना क्या लिखा हो यहां पर तो in a small interval of time delta t let the particle reach p dash after tracing this particular angle अब यह जो angle बन रहा है यह p point है c point है p dash वाला point है और delta t amount of time में जो traveling हो रही है इसको आप कैसे दर असल imagine करेंगे तो अब ज़रा यहां पर गौर करते हो चलो बेटा easy है easy है कुछ नहीं है सुनना तो एक बात यह मानले एक rigid body अपने पास ठीक है sir कोई दिकत वाली बात नहीं है अब जारा गौर करना है जो पूरा body है ऐसे कर गूम गया about है अब जैसे मानले नहीं कि मैं एक trajectory आपके सामने पेश करना चाहूंगा यह मैंने कर दी पेश ठीक है अब तुम भी जानते हो की basically क्या होता है यहाँ पर मानले तो मैं एक particle है मेरे पास ठीक है अब तो जब ये पूरी body घूम जाएगी, तो वो जो particle है, अगर आप उसके motion पर ध्यान देंगे तो वो दरसल किस तरह का motion होगा, वो एक तरह से circular motion होगा, मैं बता चुक हूँ उस बारे में आपको, कि जो circle है ये rotation axis perpendicularly एकदम चीरते वे निकल रही है, इस circle को, ठीक है, basically इस circle के एक ये आपको आया समझ ये, ऐसे इसको बीच में से चीरते वे निकल गई, ठीक है, अब गौर करिएगा, तो ये अपने पास में मान लेते हैं कि particle पहले मान लेता हूँ, और ये भी तो बढ़िया तरीका है, ठीक है, particle मान ले पहले यहाँ पे था, तो इस वाले point को, क्या मान यहाँ पे जो particle था, उसका मास किता होगा, उसका मास M के बराबर होगा, ठीक है, बट मुझे ना, उसके दरहसल डिनोशन से मतलब है, तो मैंने इसको point P नाम दिया है, और जो center है, जो की rotation axis पे लाई करा है, उसको मैंने C नाम दे दिया, चलेगा, अब जैसे मान ले, ये तो अब यहाँ पे जब तुम इसका arrow बनाओगे, पोजिशन वेक्टर, तो इस वाले point को मैं कुछ तो नाम दूँगा, तो let's suppose मैंने इसको नाम दे दिया है, P' के नाम दे दिया है, मैंने इसको P' के नाम दे दिया, ठीक है, और एक बहुत ही प्यारी बात में तुम को बता है ना, this theta itself is the angular displacement, ठीक है, यह जो theta मैंने आपके सामने यहाँ पर लिखा है ना, this theta itself is the angular displacement, यह जो theta मैंने लिखा है, this theta itself is the angular displacement, और जो omega होता है, this is the angular velocity, और जो omega होता है, this is the angular velocity, यह सर सटीक बात है, तो थीटा है तुम्हारे पास में angular displacement और जो ओमेगा है वो है तुम्हारे पास में angular velocity इतनी अराम दायक बात है कि आपको समझ में आ गई है ठीक है चले ओके तो यहां तक का फंडा पूरा clear हो चुका है अब ज़रा गौर करते में चलना क्या कहा गया था कि delta t amount of time में ठीक है या एंगल ट्रेस कर लिया है PCP dash और इसको d theta कहा गया है ठीक है मतलब अगर चोटा एंगल रहा होगा तो इसको d theta कह दिया होगा तो मैं भी इसको फिर d theta ही पोकारना शुरू करूंगा ठीक है इसको अपने d theta बोल दिया small angular displacement ठीक है और यह कहना लाजमी भी है because delta t amount of time मतलब खुबसूरत बात है ठीक है तो इस angle को कहते है अपन इस angle को हम कहते है angular displacement ठीक है अब उसके बाद we define angular velocity definition भी बड़ी important है ज़रा गौर करते हो चलना तो angular velocity of a particle is defined as the time rate of change of its angular displacement ठीक है जैसे linear velocity होती है time rate of change of its linear displacement उसी प्रकार से angular velocity हो जाती है time rate of change of its angular displacement जिसको लिख दिया जाएगा इतने शानदा तरह से ठीक है angular velocity is equal to angular displacement upon time अगर कम समय लगा होगा delta t amount of time तो कम displacement हो रहा होगा delta theta या d theta के amount का ठीक है तो उसी प्रकार से angular velocity क्या हो जाएगी angular displacement upon time ठीक है तो मेरे खाल से यह वाला finder भी supreme तरह से clear होगा है कभी कभी क्या लगते है कि सर इतनी ही simple अगर पूरी physics होती ही तो क्या मज़ा जाता तो पिटे देगो होता है क्या है अगर यह आपको simple लग रहा है तो वह इसलिए लग रहा है because यह basic basic चीज़ है ठीक है बचाओंगो एक बर आप इसका screenshot ले लेंगे क्या because यह definition जो है अती महतुपून category की definition है और यह चीज़ बड़ी important है ठीक है sir okay done हाँ जी अब जड़ा गौर करते बचलना हम लोग अगर calculus की तरफ बढ़ेंगे calculus मतलब differentiation और integration की तरफ अगर हम बढ़ेंगे तो वहाँ पे delta T का term नहीं आएगा वहाँपे डी T का term आप किसका term आएगा डी T का term आएगा अब delta T और D T में क्या होता है delta T जो होता है वो फिर भी average change in time होता है delta T जो होता है वो फिर भी ологाता है यह फिर भी average change in time होता है क्या ठीक है 2 seconds कर cuánte. डेल्टा ट का मतलब क्या होता है एवरेज चेंज इन टाइम के हाँ ठीक है दो सेकेंड से चार सेकेंड पर का है तो चेंज कितने का आ गया है दो सेकेंड का आ गया लेकिन डीटी क्या होता है डीटी इस दा वेरी स्मॉल चेंज इन टाइम dt is the very small change in time अब सर ये very small change in time का basically मतलब क्या निकल करके आने वाला है यहाँ पर तो जैसे माल ले अगर 2 second पर मेरा observation शुरूआ यह काम करते हैं मालो कि जब मैंने observation स्टार्ट किया t equal to 0 था ठीक है अब उसके ना अब मैं बोलता हूँ कि t equal to 0 पर मैंने observation स्टार्ट किया यह बहुत ही छोटा समय होता है और इतने छोटे समय को फिर आपन dt से गारेंगे ठीक है तो अब जड़ा mathematically अगर आप में एक चीज यहाँ पर अपनाना चाहें तो अगर मैं ऐसा बोल दू ना कि delta t tends to 0 इसका मतलब कहा है कि average change in time को बहुत चोटा कर दो बहुत चोटा कर दो बहुत चोटा कर दो it is not equal to 0 it is just tends to 0 ठीक है तो if delta t just tends to 0 हो जाएगा तो यहाँ पर जो यह delta t है this will eventually become dt ठीक है very small change in time हो जाएगा तो यहाँ पर वही चीज लिखी होती ही बिटा कि अगर delta t tends to अरे यह कलाकारी नहीं करनी थी अगर मैंने बोला है कि delta t tends to 0 ठीक है तो जो यह रेशो नहीं आया था अभी angular velocity का कौन सा रेशो आयता था अगिल यहाँ पर देखना delta theta upon delta t ठीक है तो अगर मैंने यहाँ पर limit लगा दिया कि delta t tends to 0 हो गया तो जो यह delta theta upon delta t था ना वो किसमें convert हो जाएगा वो फिर convert हो जाएगा d theta upon dt मैंने कहा था if delta t tends to 0 तो फिर यह convert हो जाएगा d t में तो यह रेशो है ना यह रेशो अप्रोच अ लिमिट विच इस इंस्टेंटेनियस एंगिल वेलॉसिटी delta theta upon delta and d theta upon dt से आप इसको represent करेंगे ठीक है और फिर omega का formula क्या हो जाएगा d theta upon dt जो पहले delta theta upon delta t हुआ करता था वो अब d theta upon dt बन जाएगा ठीक है कि small interval of time में क्या small angular displacement produced हो गया ठीक है अब एक काम करेंगे अगर हम यहाँ पर limits लगा दें ठीक है अगर हम यहाँ पर limit लगा दें कि limit लग गई है delta t tends to 0 वाली अगर हम limit लगा दें कि limit लग गई है delta t tends to 0 वाली तो यह कितना हो जाएगा delta theta upon delta t और इसको फिर अपन क्या बोल सकत हैं sir इसको हम बोल सकते हैं d theta over dt बस इसका मतलब कहीं ना कि अगर मैं calculus के नजरिये से इसको देखू ना तो angular displacement का जो differentiation होता है वो हो जाता है angular velocity ठीक उसी प्रकार जैसे linear displacement का differentiation linear velocity होता है उसी प्रकार angular displacement का differentiation जो है वो angular velocity हो जाएगा क्या आपको यह वाली बात समझ में आग यह बड़े इत्मिनान से मुझे बताना कि क्या आपको यह वाला funda पूरा समझ में आ गया है ठीक है लिमिट्स में कैसे खेलेंगे वो समझ में आ गया है लिमिट्स लगा देंगे तो जो average change है this will automatically be converted to instantaneous change किसमें convert हो जाएगा instantaneous change में convert हो जाएगा ठीक है अब आते हैं angular velocity is measured in radian per second भाई यह कैसे बोल सकते हैं कि angular velocity को radian per second में measure करना है ठीक है यह कैसे बोल सकते हैं कि angular velocity को radian per second में measure करना है because basic formula अभी जो हमने देखा थोड़े देर पहले वो formula क्या था कि angular velocity is defined as चल ठीक है मैंने limit लगा जी थी तो limit delta t tends to zero उसके बाद the delta theta upon delta t gets basically converted to d theta upon dt ठीक है अब जड़ा गौर करना numerator वाला part is angular displacement numerator वाला part is angular displacement तो यह किस में आ जाएगा यह आ जाएगा radians में और यह वाला part जो है ना समय वाला वो आ जाएगा time में मतला seconds में आ जाएगा unit क्या हो जाएगी इसकी radian per second therefore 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 इसकी unit क्या हो जाएगी radian per second इतनी आरामदा एक बात है कि आपको समझ में आगी ठीक है तो यह वाला funda clear है अब यह dimensional formula develop कैसे हुआ है M0 L0 T-1 यह develop कैसे हुआ होगा ज़र अगौर करना यह जो radians है ना ठीक है this radian is a dimensionless quantity unit के तोर पर कर देखा जाए तो radian per second तो आई चुका है अब जो यह radian होता है this is dimensionless यह जो radian लिखा है ना this is dimensionless और नीचे क्या आ रहा है नीचे आ रहा है M0 L0 T की power minus 1 शुरू होते ही काम खतम ठीक है M0 L0 T की power minus 1 तो शुरू होते ही काम खतम हो जागा बताएं कि आपके दिमाग में यह वाला funda supreme तरह से clear हो चुका है yes sir बढ़ियां चल रहा है ठीक है now क्या लिका हुआ हुआ है यह पर angular velocity is a vector quantity whose direction is given by right hand screw rule अभी करवाँगा आपको अगले वाले slides पर right hand screw rule क्या होता है तो अभी इस वाले points से आपको क्या चीज़ उठानी है दिमाग के अंदर कि अच्छा बेडा angular velocity जो होता है it is basically a vector quantity कैसी quantity होती है vector quantity होती है जिसका direction अपन देंगे by right hand screw rule ठीक है इसका direction दिया जाता है by right hand screw rule ठीक है बताएंग इसके बारे में पूरा अब जड़ा गौर करें for rotation about a fixed axis the angular velocity vector lies along the axis of rotation पहली बात है यह समझ लेना angular velocity का जो direction है वो rotation axis से coincide करेगा rotation axis क्या होती है जैसे मालो अपने पास कौन सी body थी यह वाली body थी ठीक है तो यह जो body है यह जो point है यह जो point mass है वो rotation में नहीं है point mass एक given axis के about revolution में है किस में है revolution में यह जो पूरी body है यह fixed axis के about rotate करी है body का हो रहा है rotation ठीक है यह जो पूरी body है इसका हो रहा है rotation यह जो particle है इसका हो रहा है revolution तो मैं इसको यहाँ पर लिख देता हूँ अच्छे से ताकि आप भी इसको note कर लें कि body is under rotation body is under rotation body is under rotation about यह कौन सी axis है भाई इसका नाम रख देते हैं अपन y y dash axis ठीक है तो body is under rotation about y y dash axis ठीक है लेकिन उससे भी interesting बात क्या है उससे भी interesting बात ही है कि यह जो particle है this particle is under revolution तो यह जो particle है इसके बारे में क्या लिखने वाले हैं अपन कि but this particle but this particle is under revolution but this particle is under revolution यह जो particle है this particle is under revolution ठीक है about point central point का नाम कैसी तो यह जो particle है वो under revolution about the point सी इतनी अराम रायक बात है यह दो statements अपने पास अभी नहने हैड हो गए तो मैं चाहूँगा कि अपने घ्यान के भंडारे में आप इन दो statements को भी add कर लेंगे ठीक है okay done sir done बढ़ियां okay तो for rotation about a fixed axis the angular velocity vector lies along the axis of rotation and points out in the direction in which the tip of right hand screw would advance अब मतलब समाल ले अपने screw tight कर रहे है तो screw का tip है वो किस तरफ ऊपर move करेगा या नीचे move करेगा इसमाल लो अगर मैं ऐसे screw को tight कर रहा हूं तो screw जो है जो है जो समाल ले एक wooden plank यहां पर है एक wooden plank यहां पर है इसमें ठोक दी मैंने कील ठीक है अब मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूं जब मैं इसको ऐसे घुमाओंगा इसका tip जो है वो अंदर की तरफ advance होगा अगर मैं इसको खोलूंगा unbolt करूंगा ठीक है अगर मैं इसको ऐसे घुमाओंगा तो tip का है नीची की तरफ आएगा अब इसी पूरे mechanism पर angular velocity का direction भी define कर दिया गया है तो उससे आपको रूबरू करवाना भी है ठीक है तो मैं चाहूंगा एक दफापन इसमें इसको highlight करने की for rotation about a fixed axis rotation is always done about a fixed axis और evolution is done about a fixed point ठीक है तो for a rotation about a fixed axis the angular velocity vector lies along the axis of rotation ठीक है जो angular velocity vector होता है न वो lie करेगा along the axis of rotation और point कहाँ पर करेगा in the direction in which the tip of right hand screw would advance ठीक है मतलब जिस direction में जो कील का tip है वो advance करेगा उपर की तरफ या नीचे की तरफ उस तरफ point आउट करेगा तुमारा angular velocity ठीक है तो यह is rotated with the body तो इस चीज़ को अपन दिखाने वाले अगली बाई एक दफ़ा एक काम करें आप इसका screenshot लेने हर एक bullet point अती महत्वपून category में आता है हर एक bullet point जो है अती महत्वपून category में आता है चलें बढ़ियां आ गया समझ अब जरा गौर करते हैं चलना for anti-clockwise rotation भाई सब rotation can be clockwise as well as anti-clockwise ठीक है यहाँ पर तुम देखो यह ऐसे घूम रहा है ऐसे यहाँ पर लिखाए न है आरो अगर यह ऐसे घूम रहा है अगर मैं इसको देखूंगा नहीं ऐसे तो अच्छा बिटा छे से तीन तीन से बारा बारा से नो नो से छे तो यह क्या हो ज देख सकते हैं कि हाँ यह जो अपने पास कील थी क्या शांदा डाइगरम बनाया ना बोलो हाँ की ना ठीक है चल ठीक है मैं नहीं बनाया तो यहाँ पर क्या है अगर इसमें anti-clockwise rotation हो रहा है तो क्या लिखा हुआ है for anti-clockwise rotation the direction of angular velocity omega vector quantity is along the axis thank you so much इस बात को तो अपर जानते ही है क्या angular velocity का direction का होगा along the axis तो होना लाजमी सी बात है and directed upwards यह interesting चीज है यहाँ पर देख अगर तुमने घर में दिवाली में कभी काम वाम करा है तुमने कीले अगर ठोकी है अगर तुम्हारे घर वालों ने कहा था कि भाई तु किसी काम का वैसे भी नहीं कम से कमी जो series है घर प हाले कि मैंने भी ऐसे काम करी नहीं है बट कहा है कि मैं teacher तो मैं तुम्हारे उपर डाल सकता हूँ तो यह अपने ऐसे घुमाये तो यह उपर की तरफ जाएगा इसलिए अपन कहते है कि angular velocity का direction ठीक है वो किस तरफ जाएगा जिस direction में इस screw का tip advance करेगा उपर advancement नीचे advancement ठीक है तो यहाँ पर हाँ यह वाला funda पूरा clear हो गया है तो anti-clockwise जाओगे ना जैसे माल लो पता है क्या होता है अपने ऐसे भी कर सकते हैं चार उंगलिया जैसे direction में जैसे माल ले anti-clockwise rotation हो रहा है ठीक है तो चारो उंगलियों को मैं anti-clockwise तरह से curl कर लूँगा तो अंगूठा जहाँ पर जाएगा ना वो होगा direction of angular velocity हाँ सर करने को तो यह तरीका भी अच्छा है विकार जिन लोग ने घर पर कामवाम नहीं कर जिन यह basic चीजे नहीं आती है तो उन लोग के लिए क्या होता है क्या है अपने ऐसा कर सकते हैं हाँ सर ठीक है यह वाला सान है ठीक है तो चारो उं बनाते हुए चलना डाइगराम बनाते हुए चलना ठीक है तो इसको अपन ऐसे भी कर सकते हैं या तो right hand screw here of under ले या तो ऐसे ले ले कि curl the four fingers curl मतलब घुमा दो the four fingers of your right hand curl the four fingers of your right hand जिस सेंस ओफ रोटेशन के हम बात करें हैं सेंस यहां पर सेंस ओफ रोटेशन कैसा है एंटी क्लॉकवाइज है तो curl the four fingers of your right hand in the sense of rotation of the body in the sense of rotation in the sense of rotation of the body तो यह जो चारों उगलिया है वो अपन sense of rotation of the body में curl करेंगे तो इस प्रकार से जिस तरफ हमारा अंगूठा जाएगा वो क्या हो जाएगा direction of angular velocity ठीक है so that the thumb यह जो thumb है वो rotation axis के about तो होगा और यह angular velocity की direction को भी दिखा देगा ठीक है तो so that the thumb points out in the direction of angular velocity so that the thumb points out in the direction of angular velocity so that the thumb points out in the direction of the angular velocity क्या उम्दा बात है यार कितनी जबरदस्ट, कितनी शानदार, कितनी उम्दा बात है मैं चाहूँगा कि इस पूरी कहानी का आप screenshot ले लें यहाँ पर जो भी चीज़ें लिखी हुई है अतीम हैच्वपून का इटेकरी में है आगे समझ में, यह सर आगे समझ में पूरा अच्छा अगर clockwise rotation हुआ तो आपन तो चलेंगे उसी साब से clockwise मतलब 12, 3, 6, 9 तो जब clockwise rotation करेंगे तो चारों उंगलियां हम उसी sense of rotation पे बिठा देंगे जिस तरफ से body का rotation हो रहा है इसवाले jut्सकति में क्या है ऊजए छटियांいき में क्या है में 뉴스 के समय हो रहा है clockwise rotation तो clockwise rotation के दौराव नहीं अंगूठा 發現 आग जहा नीचे की तरफ अप्यचे की तरफ बजलब angular velocity पॉइंप अउट करेंगी दाडिरेक्शन द्रावर्ट तरफ identify delivery एक्सिस के अबाउट तो होगा ही ठीक है लेकिन कहां ओपर के नीचे तो डिरेक्टेड डाउनवर्ड ऐज शोन इन दा फिगर ठीक है तो मेरे खाल से आपके दिमाग में यह वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका होगा यह एंटी क्लॉक्वाइस का बना आप समझ गया लेकिन मेरी बात को कि क्लॉक्वाइस वाले में नीचे की तरफ आ जाएगा ठीक है ओके सर पक्का चले अब यहाँ पर आपके बास नहीं है चारो की चारो साइट अप मैंने एक साथ दिखा दी है ठीक है चारो की चारो साइट अप देखो भाईया अगर एंटी क्लॉक्वाइस रोटेशन है तो स्कुरू कहा जाएगा उपर की तरफ जाएगा तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो क बहाँ चारों उउग्लियां करल कर दो direction of sense of rotation में anti clockwise में कर दो तो अंग उठा हो गया angular velocity के direction में इसको देख भाई साब यह क्या है यह clockwise rotation है भाई साब यह अपने पास고ise क्यों था तीन, छे, नौ और पीछे आ रहा होगा, बारा ठीक है? भाई यहां पर तीन से बारा जा रहे हो मतलब क्या हो जाएगा? Anti-clockwise यहां पर देखलो यह clockwise कैसे है? भाई यह अपने पास पीछे क्या रहा होगा? 12 आ रहा होगा धीक है? इधर क्या रहा है? 3 आ रहा है इधर क्या रहा है छे आ रहा है इधर क्या रहा है नो आ रहा है तो आप जैसे गए ना वो देखो 12 से 3, 3 से 6, 6 से 9, 9 से 12 मतलब clockwise ठीक है तो जब clockwise आप जाओगे जब आप clockwise direction में जाओगे तो आपका अंगूटा कहा जाएगा नीचे की तरफ जाएगा तो angular velocity कहा जाएगे नीचे अगर आप screw की बात करेंगे ठीक है तो अगर आप इसको कभी clockwise गुमाओगे ना तो clockwise गुमाने से यह जो screw है ना वो नीचे की तरफ आएगा अन बोल्टिंग हो जाएगी और जब clockwise गुमाते हो ना तो जो screw का टेप है उपर की तरफ जाता है यह जो nut है वो टाइट होना शुरू हो जाता है किसी भी wooden plank में है किसी भी body के अंदर ठीक है यह वाला फंडा पूरा clear है कि जल्दी बताओ क्या तो मैं यहां तक की बात पूरी समझ में आ गई है यहां तक का फंडा पूरा clearly समझ में आ चुक है ठीक है चलें अब आपको लेकर के आते हैं relation between angular velocity and linear velocity ठीक है लेकर के आते हैं आपको relation between angular velocity and linear velocity तो यह वाला diagram पूरा clear था अपने को यह से पूरा clear था अब मैं इस ही में कुछ कारणामा कर देता हूँ अब मैं इसी diagram में कुछ कारणामा कर दूँगा यह आपको angular displacement यह सब चीज़ें आप लिख चुके थे ठीक है अब मैं इसमें हलका सा कारणामा क्या करूँगा derivation स्टार्ट करूँगा तो आपको यह पता होता है यह जो आप circle देख रहे हैं यह circle के एकदम perpendicular निकल रहा है तुम्हारा क्या rotation axis को दिक्कत वाली बात नहीं सर्फ होता है ऐसा तो होता ही है अब एक काम करते हैं अगर मैं इसका top view लेता हूं अगर मैं इसका top view लेता हूँ लेकर रखाया है जब top view लूँगा तो क्या होगा मैं को यह proper circle ही दिखाए देगा ठीक है में यह प्रॉपर circle ही दिखाए देगा यह आपने पास एक proper circle ठीक है यहां तका फंडा पूरा क्लियर लेये तरही होता है तो center से अपने इसको मारा initial position vector center से अपने इसको मारा final position vector ठीक है तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर यह जो point है ठीक है यह P था फिर वो P dash हो गया था उसकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ मैं बस यह बोल रहा हूँ कि this is the initial position ठीक है and this is the final position ठीक है बड़ी है सर यहां तका funda भी पूरा clear हो चुक है अब क्या होता है कि भाई सब यहां पर अगर देखा जाए तो यहां पर एक angle subtend हो रहा है theta के बराबर और यह वाला है जो हिस्सा है वो length of arc के बराबर है इसको बोल देंगे अपन r ठीक है पका बड़ी है चलब है तो अगर आप basic formula के उपर जाएंगे तो theta होता है length of arc by radius ठीक है तो therefore L is equal to क्या हो जाएगा sir r theta ठीक है basic formula क्या होता है theta is equal to length of arc by radius तो L क्या हो जाएगा यह हो जाएगा r into theta अब मैं क्या बोलना चाहरा हूँ भाई काम करना इसको differentiate माना यार मैं क्या बोलना चाहरा हूँ कि भाई काम कर इसको differentiate मार दे ठीक है और किसके respect में differentiation करेंगे तो sir differentiation अपन कर देते हैं sir यहाँ पे time के respect में ठीक है जैसे ही अपन time के respect में differentiation करना start करेंगे तो आपको यह basic चीज़े पता होनी शाहिए कि अगर आप linear displacement का differentiation करते हैं time के respect में तो क्या चीज़ मिलती है आपको सर शुरू हो जाते हैं तो linear displacement का differentiation करेंगे और यहाँ पर R को रखेंगे बाहर और फिर यहाँ पर कर देंगे angular displacement का differentiation तो linear displacement का differentiation is going to give you linear velocity और उसी तरह से जिस तरह से linear displacement का differentiation linear velocity होता है उसी प्रकार उसी प्यार से उसी खुबसूरती के साथ angular displacement का differentiation जो है वो angular velocity के बराबर हो जाएगा क्या आपके दिमाग में यह वाला funda clear हो गया यह आगे आपके पास में relation मैं चाहूंगा जल्द से जल्द आप इसका screenshot लें जल्दी से जल्दी आप इसका screenshot लें चले है भाई ठीक है यहाँ तरह का funda पूरा clear हो चुका है अब जरा हाँ तो यह अपने पास relation आच चुका है V is equals to r omega वाला ठीक है इसका जो vector representation है वो बड़ा interesting है इसमें r cross omega नहीं होता है इसमें होता है omega cross r और दोनों में भारी अंतर है भाई r cross omega और omega cross r दोनों का direction है वो एक दूसरे के opposite जाता है मैं आपको याद दिला हूँ i cross j कर ले क्या answer आता है k आता है आई मेरी बात समझ में तो इस बात के ज़र आप ध्यान रखेंगे this is the vector representation पहले मैं चाहूँगा एक दफ़ा आप इसका screenshot ले ले उसके बाद एक basic numerical करवा करेंगे फिर इसको आपन समाप्त करते हैं ठीक है done? yes sir अब जैसा माल लीजे अगर मैं आपको बोल दूँँ एक question के format में आपसे मैं अगर बोल दूँ कि omega 2 minus 3 और 4 k cap है और r जो है 5, 2, 3 k cap है तो what is going to be the linear velocity तो आप जानते हैं linear velocity जो होती है वो क्या होती है? वो होती है omega cross r वो होती है omega cross r ठीक है? तो पहले अपन क्या करेंगे? पहले अपन बनाएंगे इसका proper determinant ठीक है? पहले अपन बनाएंगे इसका proper determinant यहाँ पे लग जाएगा i cap यहाँ पे लग जाएगा j cap यहां पर लग जाएगा k-cap तो भाई यह क्या होता है by default plus by default minus by default plus ठीक है अब ज़रा गौर करते हो चलना पहले omega है का बाद में आ रहाएगा omega करता है 2 minus 3 or 4 क्या है omega 2 minus 3 or 4 और r करता है 5 2 or 3 5 है 2 है और 3 है यहां तका funda पूरा clear हो गया yes sir supremely clear हो चुका है यहां तक करतो funda अब ज़रा गौर करना normal सा होता है cross multiplication को solve करना कैसे solve के जाएगा normal सा cross multiplication ज़रा गौर करते हो चलो by default i cap वाला plus चल रही है अचकल तो plus रख दिया उसको पने कोई दिखकर नहीं है इसका column चुपा दीजेगा इसका row भी छुपा दीजेगा तो minus 3 भाई omega लिखा न अपने पहले 2 minus 3 4 और r लिखा बाद में 5 2 3 सही बात है तो i cap का column गया i cap का row चला गया तो minus 3 into 3 करेंगे तो minus 9 और यहां से आजाएगा minus 8 तो minus 9 और यहां से आजाएगा minus 8 उसके बाद i के बाद क्या हो जाएगा j हो जाएगा तो j cap वाले case में क्या होता बिटा इसका column गया इसका row गया इसका column गया इसका row गया तो 2 3 सह करेंगे 6 6 minus करना पड़ेगा फिर अपने को 20 तो लिख देता हूँ मैं इसको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है 6 minus 20 और k cap के बारे में जरा सोचना किसके बारे में सोचना k cap के बारे में column जाएगा इसका row जाएगा 2 2 जा कितना हो जाएगा 4 4 के बाद minus of minus 15 तो हो जाएगा 4 plus 15 तो हो जाएगा 4 plus 15 अब उसके बाद अपने पास जो यह velocity vector आ रहा है वो कितना है minus 9 minus 8 का मतलब होता है minus 17 i cap उसके बाद 6 minus 20 करेंगे तो कितना हो जाएगा minus का 14 और minus का 14 और minus का j तो plus का 14 क्या हो जाएगा j cap उसके बाद यहाँ पर कितना हो जाएगा 19 का k cap ठीक है बस बात ही खतम तो यह तुम्हारे पास में आ जाती है velocity in meter per second velocity आ चुकी है in meter per second शुरू होते ही बात हो गई है खतम क्या आपके दिमाग में यह वाला फंडा supreme तरह से clearly बैठी गया है यह स्तर एकदम बहतुरीन तरह से बैठी गया है तो relation जो था between angular velocity linear velocity यह अपना हो चुका है done इसी के साथ खतम होता यह lecture अब मुझे लग रहा है कि आपको यह पूरी कहानी पूरी बात जो थी आपके दिमाग में सटीक तरह से बैठ गई होगी अगर आपको भी लगता है कि इस वीडियो ने आपकी help करी है तो ज़रा प्यार बरसाएं इस वीडियो के उपर इस वीडियो को लाइक करें सबसे जादा important बात क्या है इस वीडियो को फिलादो अपने सारे मित्र मंडल में सब को बता दे ना कि मागनेट ब्रेंस के चैनल पे प्लेलिस में फिजिक्स में क्या क्या शांदा चीज़ें हैं और क्या जबरदस चीज़ें आप तक और भी जल से जल पहुंचने वाली है अगर आपका कोई भी feedback है या suggestion है तारीफ है या बुराईया है या जो कुछ भी है तो बड़ी प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें आप मुझ तक पहुंचा सकते हैं यूजिंग दा कॉमेंट सेक्शन में और मेरी पूरी टीम सुपर एक्टिव रहती है हम लोग डे बाई-डे चक है है कि इस वीडियो कOoh नीचे क्या कामेंट आया था इस वीडियो के नीचे क्या कहा जा रहा था बच्चे क्या डेमांड कर रहे हैं कौनसी बातощा ऐसी ही कहती गई थी ठीक है तो हम लोग पूरा अच्छे से उसको बैट करके देखते हैं समझते हैं अगर आपका feedback जन्यून रहेगा अगर लगता है उस पर काम किया जा सकते हैं तो उस पर बिलकुल काम किया जाएगा that's a guaranteed thing अब इसी के साथ खर्दम करतें इस पूरे वीडियो को और जैसे के आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइट करता है वो English Medium as well as Hindi Medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और Vedic match crash course or spoken English इसके अलावा अगर आपको कोई भी information चाहिए तो आप Magnet Brains के official website पर visit कह सकते हैं Thank you so much